2022 में फाइनल एग्जाम देने वाले हैं और History पेपर का देने वाले हैं, तो यहाँ से आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देख लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर करने वाले हैं। तो अगर आप लोग इस क्वेश्चन को पढ़ चुके हैं तो रिवीजन कर लीजिए, क्योंकि एग्जाम के लिए रिवीजन करना बहुत जो है ज़रूरी होता है। अगर आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर जानते हैं तो आप लोग हमारे साथ जवाब देते जाइएगा, अगर नहीं जानते हैं तो मैं तो आप लोग को जो है बताते जा रहा हूं। अगर आप लोग लाइव देख रहे हैं तो फटाफट से आप लोग जवाब देने के लिए तैयार हो जाइए, और अगर बाद में देख रहे हैं तो कमेंट सेक्शन में बिल्कुल भी जवाब देना बिल्कुल मत भूलना। तो क्वेश्चन नंबर कह रहा है कि पुरातत्व के अंतर्गत निम्न में से कौन एक नहीं है। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर क्या है, साहित्य जो है ये पुरातत्व के अंतर्गत नहीं आता है। थोड़ा सा हम लोग स्पीड में करेंगे, फटाफट से आप लोग जवाब दीजिएगा। अब यहाँ देखिए दूसरा नंबर क्वेश्चन क्या है, कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किसने की। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना, तो राइट आंसर यानी विलियम जॉन्स हो जाएगा। ठीक है, अब आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर हमारा यहाँ पर तीन नंबर आ चुके हैं। क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि भारतीय पुरातत्व का पिता किसे कहा जाता है। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर हो जाएगा यानी अलेक्जेंडर कनिंघम को कहा जाता है। राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा। ठीक है, अब चलिए आगे की ओर देखेंगे। क्वेश्चन नंबर हमारा यहाँ पर चार नंबर बोला जा रहा है, जीवक वैद किस वंश के काल में था। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, हर्यक वंश, राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा। अब देखेंगे आगे की ओर, आगे क्वेश्चन हमारा क्या है, पांच नंबर बोला जा रहा है कि अपने स्वयं के खर्चे से सुदर्शन झील की मरम्मत किसने कराई थी। तो राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो रुद्रदमन, राइट आंसर सी हो जाएगा। ओके, अब आगे देखते हैं, फटाफट से आप लोग को देखना है। अगर आप लोग जो चाहते हैं तैयारी करने के लिए घर बैठे तो B B P H E L P help dot com लिखिएगा, आपको सारा model paper, P D F notes, important question जो है आप लोग को मिल जाएगा। गूगल में ये सारा लिख देना है B B P help dot com. ठीक है, चलिए अब यहाँ पर देखते हैं क्वेश्चन नंबर छः हमारा क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि किसके अभिलेख में भूमिदान का उल्लेख मिलता है। तो छः नंबर का राइट आंसर हमारा यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो प्रभावती गुप्त हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब देखेंगे आगे की ओर। आगे हमारा क्वेश्चन क्या है, सात नंबर। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारा चीज़ जो है यानी आप लोगों को पीडीएफ का लिंक दिया हुआ है, जाकर के वहां से भी पीडीएफ को पढ़ सकते हैं। अब यहाँ देखिए, मौर्य कला का निम्न में से कौन सर्वाधिक महत्वपूर्ण नमूना है। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर क्या है, स्तंभ, राइट आंसर डी हो जाएगा। अब देखते हैं आगे की ओर। आगे क्वेश्चन हमारा क्या है, आठ नंबर, कैटली की कृति है। तो कैटली की कौन सी कृति है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अर्थशास्त्र। मुझे पता है कि आप लोग ये सारे क्वेश्चन पढ़ चुके हैं, लेकिन रिवीजन बहुत जरूरी है, रिवीजन करना चाहिए। ठीक है, अब यहाँ देखिए क्वेश्चन नंबर हमारा नौ नंबर है, क्या बज रहा है, मेगस्थनीज भारत में किसके दरबार में आया था। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, ए नंबर, चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था। अब आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर हमारा क्या है, दस नंबर बोला जा रहा है, मौर्य काल के टकसाल का प्रधान कौन था। तो मौर्य काल के टकसाल का प्रधान जो था यानी राइट आंसर क्या है, डी नंबर, लक्षण अध्यक्ष हो जाएगा। ठीक है, लक्षण अध्यक्ष। ओके, अब आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर हमारा क्या है, यहाँ पर ग्यारह नंबर बोला जा रहा है, वज्जी को सामाजिक ग्रंथों में कहा गया है। तो वज्जी को सामाजिक ग्रंथ में क्या कहा गया है, तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा यानी ग्यारह नंबर का बी नंबर, गणतंत्र कहा गया है। ठीक है, चलिए अब देखेंगे आगे की ओर क्वेश्चन नंबर बारह यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, करेगी कनिष्क का राजरोहण है। तो कनिष्क का राजरोहण कब हुआ था? तो अठहत्तर ईसा पूर्व में हुआ था, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर हमारा यहाँ पर क्या है, तेरह नंबर बोला जा रहा है कि अम्ब अंबालिका किसकी पत्नियां थी? अम्ब अंबालिका किसने किसकी पत्नियां थी? तेरह नंबर का राइट आंसर विचित्र वीर्य हो जाएगा। तो अगर आप लोग पीडीएफ को अगर पढ़ना चाहते हैं या फिर डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप लोगों को लिखना है B B P help dot com, B B P H E L P help dot com Google में लिखना है, ठीक है। ये लिखेंगे आप लोग को सारा जो है चैप्टर वाइज उसका model paper मिल जाएगा आप लोगों को। अब यहाँ देखेंगे, चलिए अब यहाँ पर देखेंगे चौदह नंबर क्वेश्चन हमारा क्या है कि महर्षि व्यास द्वारा उत्पन्न संतान थी। तो महर्षि व्यास जो है कौन सा जो है स्थान को सॉरी संतान को उत्पन्न किया था? तो राइट आंसर यहाँ पर ये सभी हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखेंगे क्वेश्चन नंबर पंद्रह हमारा क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि महाभारत के किस पर्व में वर्ण व्यवस्था का उल्लेख मिलता है? तो पंद्रह नंबर का यहाँ पर राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? तो सी नंबर हो जाएगा, शांति पर्व राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखेंगे आगे की ओर, आगे हमारा क्वेश्चन क्या है यहाँ पर, ऋग्वैदिक कालीन में लोग किसकी पूजा किया करते थे? तो राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा, यानी प्रकृति के पूजा किया करते थे, ठीक है। चलिए अब देखेंगे आगे की ओर, आप लोग को मैं बार बार बोल रहा हूं कि अगर आप लोग पढ़ना चाह रहे हैं तो गूगल में आप लोग को BBP HELP लिखना है, वो सारा चीज़ आप लोग को मिल जाएगा। अब यहाँ देखिए क्या बोल रहा है, सांची स्तूप को संरक्षित रखने के लिए अहम भूमिका थी। तो यहाँ पर यह सारा यानी इनमें से सभी राइट आंसर डी नंबर होगा, ठीक है। चलिए अब देखेंगे आगे की ओर, आगे क्वेश्चन हमारा क्या है, अठारह नंबर बोला जा रहा है, कह रहा है कि निम्न में से गौतम बुद्ध के शिष्य थे। तो गौतम बुद्ध के शिष्य कौन थे? यहाँ पर राइट आंसर ये इनमें से सभी डी नंबर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखेंगे आगे की ओर, आगे हमारा क्वेश्चन यहाँ पर उन्नीस नंबर जो बोला जा रहा है, नाथ मुनि का संबंध है। तो नाथ मुनि का संबंध जो है किस धर्म से था? तो राइट आंसर वैष्णव धर्म से। तो राइट आंसर हमारा क्या है, डी नंबर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर हमारा बीस नंबर बोला जा रहा है, कह रहा है कि श्वेतांबर एवं दिवंग दिगंबर का संबंध किस धर्म से है? तो यहाँ पर जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा तो जैन धर्म से श्वेतांबर और दिगंबर का संबंध है। तो अब इस क्वेश्चन में बहुत सारे जो स्टूडेंट कंफ्यूजन है, तो कंफ्यूजन नहीं होने हैं क्योंकि मैंने बहुत सारे जो है जगह मैंने इसको रिसर्च किया है। अब यहाँ पर देखें क्वेश्चन नंबर क्या है, बौद्ध का बचपन का नाम। तो बौद्ध का बचपन का नाम राइट आंसर क्या है, सिद्धार्थ हो जाएगा, यानी बी नंबर, ओके। चलिए अब देखेंगे क्वेश्चन नंबर बाईस क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर कौन थे? तो जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर राइट आंसर यहाँ पर डी नंबर हो जाएगा, महावीर स्वामी हो जाएगा। अब बढ़ते हैं आगे की ओर, क्वेश्चन नंबर हमारे यहाँ पर तेईस नंबर आ चुके हैं। क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि महावीर स्वामी के पुत्री अनुज्ञा प्रियदर्शना की विवाह किससे हुआ था? तो जामिल राइट आंसर क्या सी नंबर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं आगे की ओर, आगे हमारा क्वेश्चन क्या है, चौबीस नंबर बोला जा रहा है, कह रहा है कि भारत के संविधान का पिता किसे कहा जाता है? तो राइट आंसर जो हो जाएगा यानी doctor Bhimrao Ambedkar, right answer B number हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखेंगे आगे की ओर, आगे हमारा क्वेश्चन नंबर पच्चीस नंबर क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि लॉर्ड माउंटबेटन ने वायसराय के रूप में पद ग्रहण किया था? तो कब पद ग्रहण किया था? तो 25 नंबर का हमारा राइट आंसर जो हो जाएगा ए नंबर, यानी 24 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब देखते हैं आगे की ओर। आगे हमारा क्वेश्चन क्या है, 26 नंबर बोला जा रहा है कैबिनेट मिशन योजना के सदस्य थे। तो कैबिनेट मिशन योजना के सदस्य थे, तो इसका राइट आंसर क्या है, 26 नंबर का डी नंबर, यानी इनमें से सभी हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब देखेंगे आगे की ओर। आगे हमारा क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है, कह रहे हैं कि निम्न में से कौन महिला भारतीय संविधान सभा की सद, मतलब सदस्य थी? तो इनमें से सभी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब देखेंगे आगे की ओर। आगे हमारा क्वेश्चन क्या है, 28 नंबर बोला जा रहा है कि भारतीय संविधान कब लागू किया गया था? तो भारतीय का संविधान जो लागू किया था तो 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया था। राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर उनतीस नंबर, द्वितीय विश्व युद्ध किस वर्ष प्रारंभ हुआ था? तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा तो इसका राइट आंसर द्वितीय विश्व युद्ध जो प्रारंभ हुआ था तो यहाँ पर हमारा बी नंबर हो जाएगा उन्नीस सौ उनचालीस में हुआ था। ठीक है, चलिए अब देखेंगे आगे की ओर। आगे हमारा क्वेश्चन क्या है, यहाँ पर बोला जा रहा है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता की थी, तो किसने की थी? तो यहाँ पर राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा, व्योमेश चंद्र बनर्जी ने की थी। चलिए अब आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर हमारे यहाँ पर इकतीस नंबर बोला जा रहा है मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो मुस्लिम लीग की स्थापना उन्नीस सौ छह में हुई थी। राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी नंबर। अब आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर हमारा क्या है, बत्तीस नंबर बोला जा रहा है पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को जब भारत स्वतंत्र हुआ था उस समय ब्रिटेन में किस पार्टी की सरकार थी? तो Labour Party, right answer A number हो जाएगा। ठीक है, तो आप लोग को मैं बार बार बता रहा हूं, अगर आप लोग जो इस पीडीएफ को पढ़ना चाहते हो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चलिए आना है, वहां पर आप लोग को लिंक दिया हुआ है BBP help dot com, अगर सर्च करना है तो आप लोग को वहां पर भी मिल सकता है। अब यहाँ देखिए क्वेश्चन क्या है, भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम बना कब बना था? तो तैंतीस नंबर का राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा, अठारह जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस। ठीक है, चलिए अब देखेंगे आगे की ओर क्वेश्चन नंबर हमारा क्या है, चौबीस चौंतीस नंबर बोला जा रहा है मुस्लिम लीग द्वारा मुक्ति दिवस कब मनाया जाता है? तो यहाँ पर चौंतीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो डी नंबर राइट आंसर, यानी क्या हो जाएगा हमारा डी नंबर में क्या है, बाईस दिसंबर उन्नीस सौ उनचालीस। ठीक है, ओके, बहुत बढ़िया। अब देखेंगे आगे की ओर, आगे हमें क्या बोला जा रहा है, फॉरवर्ड ब्लॉक उन्नीस सौ उनचालीस की स्थापना किसने की थी? तो राइट आंसर जो हो जाएगा यानी सुभाष चंद्र बोस ने की थी, राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब देखेंगे आगे की ओर क्वेश्चन नंबर क्या है, छत्तीस नंबर, स्वराज पार्टी के संस्थापक कौन थे? तो स्वराज पार्टी के संस्थापक कौन थे? तो यहाँ पर राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, यानी बी और सी दोनों हो जाएगा। ठीक है, राइट आंसर यानी मोतीलाल नेहरू और Jawaharlal Nehru, right answer sorry C R Das हो जाएगा। ठीक है, बी और सी हो जाएगा। ओके, चलिए अब देखेंगे यहाँ पर क्वेश्चन हमारा क्या है, सैंतीस नंबर बोला जा रहा है 1920 में कौन सा आंदोलन हुआ था? तो 1920 में जो है कौन सा आंदोलन हुआ था? तो यहाँ पर सैंतीस का राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा, असहयोग आंदोलन हुआ था। अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर हमारा क्या है, रॉलेट एक्ट जो कानून जो पारित हुआ था तो वो कब हुआ था? तो यहाँ पर उन्नीस सौ उन्नीस, ठीक है, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को हुआ था। अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर हमारे यहाँ पर उनचालीस नंबर बोला जा रहा है भारत छोड़ो आंदोलन किस वर्ष प्रारंभ हुआ था? तो यहाँ पर उनचालीस नंबर का राइट आंसर सी नंबर उन्नीस सौ बयालीस में हुआ था। ठीक है, चलिए अब यहाँ देखिए क्वेश्चन नंबर चौवालीस चालीस से क्या बोला जा रहा है, महात्मा गांधी के बचपन का नाम क्या था? तो महात्मा गांधी के बचपन का जो नाम था इसका राइट आंसर जो है सी नंबर हो जाएगा, यानी क्या जाएगा के सॉरी मनु ना, मनु नाम था, ठीक है। यहाँ पर राइट आंसर क्या है चालीस नंबर का बी नंबर मनु नाम था। ओके चलिए अब देखेंगे आगे की ओर क्वेश्चन नंबर इकतालीस बोला जा रहा है कि उन्नीस सौ सत्रह में चंपारण गांधी जी किसके आग्रह पर यानी अनुरोध पर गया था? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर हमारा, यानी डी नंबर राजकुमार शुक्ल के आग्रह पर गया था, ठीक है। चलिए अब देखेंगे आगे की ओर क्वेश्चन नंबर हमारा क्या है, चौरी चौरा कांड कब हुआ था? चौरी चौरा कांड कब हुआ था? तो यहाँ पर जो हमारा राइट आंसर चार फरवरी उन्नीस सौ बाईस, यानी राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखेंगे आगे की ओर क्वेश्चन नंबर हमारा क्या है, तैंतालीस नंबर बोला जा रहा है, कह रहा है कि महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत वापस आए तो कब आए थे? तो तैंतालीस नंबर का हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, फटाफट से आप लोग को जवाब देने हैं, तो सी नंबर हो जाएगा उन्नीस सौ पंद्रह हो जाएगा, ठीक है, सी नंबर। ओके चलिए बहुत बढ़िया। अब देखेंगे आगे की ओर, चलिए यहाँ पर क्वेश्चन आ चुके चौवालीस नंबर बोला जा रहा है गेटवे ऑफ इंडिया किस शैली का उदाहरण है? तो गेटवे ऑफ इंडिया जो है इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो चौवालीस नंबर का सी नंबर यानी सार इंडो सार्सनिक हो जाएगा, ठीक है, राइट आंसर सी नंबर। अब देखते हैं यहाँ पर क्वेश्चन है हमारा, इंडिया गेट का निर्माण कब हुआ था? तो इंडिया गेट का निर्माण जो हुआ था कब हुआ था, तो आप लोग को फटाफट से जवाब बोलने हैं। तो इसका राइट आंसर क्या है, उन्नीस सौ इकतीस में, राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखेंगे आगे की ओर, आगे क्वेश्चन हमारा क्या है, वास्को डी गामा किस सन को भारत पहुंचा था? तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो बीस मई उन्नीस सौ अंठानबे। तो राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, फटाफट से बोलिए, आप लोग भी जवाब दे सकते हैं। तो यहाँ पर राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा बीस मई उन्नीस सौ अंठानबे। ओके अब आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर हमारा क्या सैंतालीस नंबर बोला जा रहा है, अखिल भारतीय स्तर पर पहली जनगणना कब हुई थी? तो सैंतालीस नंबर का हमारा राइट आंसर क्या है, बी नंबर हो जाएगा, यानी अठारह सौ बहत्तर में हुई थी। अब देखते हैं आगे की ओर, चलिए आगे हमारा क्वेश्चन क्या है, पुर्तगालियों ने गोवा पर कब अधिकार किया? तो पुर्तगाली ने गोवा पर जो अधिकार किया था वो पंद्रह सौ दस ईस्वी में किया था। अब देखेंगे आगे की ओर क्वेश्चन हमारा क्या है कि भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित हुई थी, कब हुई थी? तो इस इसका राइट आंसर डी नंबर उन्नीस सौ ग्यारह में हुई थी। अब देखते हैं आगे क्वेश्चन हमारा पचास से क्या बता रहा है, कह रहा है कि बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का प्रमुख नेता यानी कौन था? तो राइट आंसर क्या है, वीर कुंवर सिंह हो जाएगा, ठीक है, ओके बहुत बढ़िया। अब देखेंगे आगे की ओर क्वेश्चन हमारा क्या है, इक्यावन नंबर बोला जा रहा है कि अवध में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? तो यहाँ पर राइट आंसर क्या अवध में तो बेगम हजरत महल ने किया था, राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा। अब देखेंगे आगे की ओर, आगे क्वेश्चन हमारा क्या है, रानी लक्ष्मीबाई का जन्म किस स्थान पर हुआ था? तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, तो काशी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखेंगे आगे की ओर क्वेश्चन नंबर तिरपन, तिरपन में क्या बोला जा रहा है आप लोग देख सकते हैं फटाफट से। ओके तो यहाँ पर हमारा दक्षिण क्या बोला जा रहा है, दक्षिण भारत में किस स्थान पर विद्रोह हुआ था? तो राइट आंसर जो हो जाएगा यानी इनमें से सभी जगह पर हुआ था, ठीक है। चलिए अब देखेंगे आगे की ओर क्वेश्चन हमारा क्या है, यहाँ पर चौवन नंबर बोला जा रहा है जोखन बाग हत्याकांड आठ जून को कहाँ हुआ था? तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, चौवन नंबर का, तो ए नंबर हो जाएगा झांसी में हुआ था। अब देखते हैं आगे की ओर क्वेश्चन हमारा क्या है, पचपन नंबर, ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल की दीवानी किसने प्रदान की थी? तो यहाँ पर पचपन नंबर का हमारा राइट आंसर जो जाएगा सी नंबर, यानी शाह आलम द्वितीय ने प्रदान की थी। अब देखते हैं आगे की और क्वेश्चन नंबर क्या है, छप्पन नंबर बोला जा रहा है अस्थायी बंदोबस्त कहाँ लागू किया गया था? तो अस्थायी बंदोबस्त कहाँ लागू किया गया था? तो इसका छप्पन नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा, यानी बंगाल हो जाएगा। ठीक है, तो पीडीएफ को पढ़ने के लिए आप लोग गूगल में लिखना है B B P help dot com, ठीक है, H E L P dot com करके लिख देना है आप लोग को। BBP HELP लिख देंगे फिर भी आप लोग को मिल जाएगा सारा। अब यहाँ पर देखेंगे क्वेश्चन नंबर क्या है, इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? तो इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना सोलह सौ ईस्वी में हुई थी। काफ़ी इजी क्वेश्चन है। अब देखेंगे आगे हमारा क्वेश्चन क्या है कि उलगुलान विद्रोह का नेता कौन था? तो यहाँ पर अंठावन का राइट आंसर क्या है, डी नंबर बिरसा मुंडा हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर हमारा क्या है, उनसाठ नंबर बोला जा रहा है फ्रांसीसी बुकानन के वीरों में वीरों से किस जनजाति के बारे में पता चलता चलता है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी नंबर यानी संथाल। ठीक है, चलिए ओके। अब देखेंगे आगे की ओर क्वेश्चन नंबर हमारा क्या है, साठ नंबर, किताबुल हिंद अथवा तहकीक हिंद में किसका यात्रा वृत्तांत मिलता है? तो राइट आंसर अलबरूनी हो जाएगा। चलिए अब देखेंगे क्वेश्चन नंबर इकसठ नंबर क्या बोला जा रहा है, कैप्टन हॉकिंस किस मुगल शासक के दरबार में आया था? तो जहांगीर के दरबार में आया था। अब देखेंगे आगे की ओर, आगे हमारा क्वेश्चन क्या है, बासठ नंबर, यात्रियों का राजकुमार किसे कहा जाता है? तो या, यात्रियों का राजकुमार जो कहा जाता है वो किसको कहा जाता है? तो यहाँ पर राइट आंसर यानी होएनसांग को कहा जाता है। बी नंबर हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अब देखेंगे आगे की ओर, आगे क्वेश्चन हमारा क्या है, तिरसठ नंबर बोला जा रहा है हुमायूं के दरबार में कौन अफ्रीकी यात्री भारत आया था? तो तिरसठ नंबर का हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, फटाफट में से कोई नहीं होगा। ठीक है, चलिए अब देखेंगे आगे की ओर, आगे हमारा क्वेश्चन क्या है कि इब्न बतूता किस सुल्तान के शासनकाल में भारत आया था? तो यहाँ पर हमारा चौंसठ नंबर का राइट आंसर क्या हो जाता है, तो ए नंबर मोहम्मद बिन तुगलक हो जाएगा। अब देखेंगे आगे की ओर, आगे हमारा क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है, यहाँ पर देखिए पैंसठ नंबर, मध्ययुगीन यात्रियों का सरताज किसे कहा जाता है? तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर जो हो जाएगा यानी बी नंबर जाएगा, मार्को पोलो हो जाएगा। ठीक है, मार्को पोलो। अब देखते हैं आगे की ओर, आगे क्वेश्चन हमारा यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, किताबुर रेला में किसका यात्रा वृत्तांत मिलता है? तो किताबुर रेला में किसका यात्रा वृत्तांत मिलता है? तो यहाँ पर हमारा छियासठ नंबर का right answer C number Ibn Battuta का मिलता है। ओके, चलिए अब देखेंगे आगे की ओर। नंबर कबीर शिष्य थे, कबीर शिष्य थे, किसके शिष्य थे? तो यहाँ पर सैंसठ नंबर का हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, फटाफट से आप लोग जवाब दे सकते हैं। तो यहाँ पर जो सैंसठ का राइट आंसर चलिए सी नंबर जाएगा रामानंद के। ओके, चलिए अब देखेंगे आ, आगे की ओर। चलिए तो यहाँ पर आ चुकी है हमारा क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है, बंगाल के प्रसिद्ध संत जो थे वो कौन थे? तो यहाँ पर जो अड़सठ नंबर का हमारा राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, ए नंबर चैतन्य महाप्रभु। अब देखेंगे आगे की और आगे हमारा क्वेश्चन क्या है कि सुल्तानुल हिंद किसे कहा जाता है? तो सुल्तानुल हिंद जो कहा जाता है वो किसको कहा जाता है? तो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती को कहा जाता है। राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा। अब देखेंगे क्वेश्चन नंबर हमारा सत्तर नंबर क्या हो जा रहा है, निजामुद्दीन औलिया की दरगाह कहाँ है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो दिल्ली में है, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर हमारे यहाँ पर बोला जा रहा है कि शेख कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी का संबंध किस सूफी संप्रदाय से है? तो यहाँ पर राइट आंसर जो जाएगा चिश्ती, राइट आंसर क्या है? चिश्ती से है, right answer A number. Okay चलिए शंकराचार्य मत है, तो शंकराचार्य मत है तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो अद्वैतवाद, राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखेंगे आगे की ओर क्वेश्चन नंबर हमारा क्या है, पाहन पूजे हरि मिले किसकी काव्य पंक्ति है? तो यहाँ पर तिहत्तर नंबर का राइट आंसर क्या है? बी नंबर हो जाएगा, कबीर की है, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर हमारा चौहत्तर नंबर क्या जा रहा है, कह रहा है कि निम्न में से महिला रहस्यवादी संत थी। तो यहाँ पर हमारा चौवन नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? फटाफट से आप लोगों को जवाब देने हैं। सो चौहत्तर का राइट आंसर सी नंबर रबिया हो जाएगा। ओके चलिए अब आगे देखते हैं हमारा क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है, फटाफट से आप लोग को जवाब देने हैं। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर है, महाराष्ट्र के संत थे, तो महाराष्ट्र के संत कौन थे? तो यहाँ पर राइट आंसर इनमें से सभी हो जाएगा। ओके अब आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर हमारे यहाँ पर बोला जा रहा है शाहजहां की किस पुत्री ने ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती साहब की अजमेर स्थित दरगाह का वर्णन किया था? तो यहाँ पर राइट आंसर जो जाएगा छिहत्तर का राइट आंसर ए नंबर जहां आरा हो जाएगा। अब देखते आगे की ओर क्वेश्चन नंबर हमारा सतहत्तर है, क्या बोला रहा है, विष्णु को अपना पति कौन मानती थी? तो विष्णु को अपना पति जो मानती थी इसका राइट आंसर जो अंडाल हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा। ओके चलिए अब देखेंगे आगे की ओर, आगे क्वेश्चन यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ स्थित है? तो प्रसिद्ध विरूपाक्ष जो मंदिर स्थित है वो राइट आंसर जो जाएगा यानी हम्पी में है, राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब आगे देखेंगे, आगे क्वेश्चन हमारा उन्यासी नंबर, तेनालीराम का संबंध किस राजवंश से तो Vijayanagar, right answer A number हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर हमारा क्या है, अस्सी नंबर बोला जा रहा है, गोपुरम से आप क्या समझते हैं? तो ये क्या था, ये यानी मंदिर का प्रवेश द्वार था। अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर हमारा यहाँ पर क्या है, इक्यासी नंबर, विजयनगर के ध्वंस के पश्चात उसकी पहचान की गई थी, तो किससे, यानी हम्पी के नाम से पहचान की गई थी। अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर हमारे यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, ताजमहल किस नदी के किनारे स्थित है? तो ताजमहल जो यानी यमुना नदी के किनारे स्थित है। अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर हमारे यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि मुगल प्रशासन में जिले को किस नाम से जाना जाता है था? तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो सरकार के नाम से जाना जाता था। अब देखते हैं आगे की ओर, आगे क्वेश्चन हमारा क्या है यहाँ पर चौरासी नंबर, कह रहा है कि औरंगजेब ने अपने जीवन का अंतिम भाग बिताया था, तो कहाँ बिताया था? तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा दक्षिण भारत में, सी नंबर। अब आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर हमारा पचासी है, मुमताज महल किसकी पुत्री थी? मुमताज महल किसकी पुत्री थी? आसफ खान, राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए नंबर। अब आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर हमारा क्या छियासी नंबर बोला जा रहा है, अकबर के समय राजकुमारों को अधिकतम कितने मनसबदार बनाया गया? तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो छियासी का राइट आंसर जो हो जाएगा हमारा, तो A number, sorry A number नहीं डी नंबर होगा बारह हज़ार। राइट आंसर क्या होगा? बारह हज़ार। तो आज हम लोग छियासी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को पढ़े हैं, तो आप लोग को इसमें से कितना आंसर सही हुआ है कमेंट सेक्शन में बताना बिल्कुल मत भूलिएगा। और आप लोग जो है अगर पीडीएफ प्राप्त करना चाह रहे हैं, पीडीएफ लेना चाह रहे हैं, तो आप लोग क्या करेंगे, BBP HELP help dot com को आप लोग को गूगल में सर्च कर देना है और यहाँ से आप लोग सारा जो है पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो telegram का लिंक है वहाँ पर जुड़ जाना आप लोगों को, और वहाँ से आप लोग जो है जो है क्लास कब होती है वो सारा चीज़ आप लोग को बता दिया जाता है। तो चलिए आज का वीडियो इतना ही था, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, मिलते हैं अगले वीडियो में।